Hello my dear students, welcome again to the channel Hamari academy. और आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो हमारा एक न्यू टॉपिक है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ एरर। ठीक है, हम ये सारे एरर्स को आज कवर करेंगे इस टॉपिक में कि एरर्स कितने टाइप की होती हैं, जिसमें हम पहले पढ़ेंगे SYNTAX एरर, फिर हम पढ़ेंगे logical एरर्स और फिर हम उसके बाद पढ़ेंगे RUNTIME एरर्स। ठीक है, लाइन बाय लाइन हम सबको कवर करने वाले हैं। और इस वीडियो को शुरू करने से मैं आपसे कह दूं कि इसके पहले जो हमने पांच पार्ट अभी तक किए हुए हैं, यदि वो आपने नहीं देखा है तो उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन है में है, वहाँ से जाके आप उनको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सिक्स्थ पार्ट जो कि हमारे यूनिट टू है computational thinking and programming first का। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे डीबगिंग, क्योंकि डीबगिंग ही वही चीज़ है जिससे हमें पता चलता है कि किस तरीके की एरर है। ठीक है, तो पहले समझ लेते हैं कि आखिर डीबगिंग होता क्या है। A programmer can make mistake while writing a program and hence the programmer may execute or may generate wrong output। ठीक है, क्योंकि हमें मालूम है कि हम एक इंसान हैं, तो जब हम कुछ भी टाइप करते हैं या लिखते हैं या कोई भी कोड लिख रहे हैं तो हो सकता है कि हमारा कभी-कभी प्रोग्राम एग्जीक्यूट ही नहीं हो, या फिर जब हम प्रोग्राम बना लेते हैं उसको एग्जीक्यूट करते हैं तो क्या हो, रॉन्ग आउटपुट आए। ठीक है, तो यही क्या कहलाता है हमारा डीबगिंग। डीबगिंग मतलब क्या होता है कि जब हम पूरा प्रोग्राम बना लेते हैं तो उसको चला के देखने को ही क्या कहा जाता है, डीबगिंग। ठीक है, the process of identifying and removing such mistake also known as bugs और error from a program is called debugging. ठीक है, और जब हम उसको चला के देखते हैं, यानी कि डिबग करके चला के देखते हैं और हम उसको क्या करते हैं, कुछ उसमें गलतियां रहती हैं तो उन्हीं गलतियों को रिमूव करना, उन्हीं बग्स को रिमूव करना, उन्हीं एरर्स को रिमूव करने को प्रोग्राम में से क्या कहा जाता है, डीबगिंग। ठीक है, क्योंकि जब तक हमारा प्रोग्राम डिबग नहीं होगा हमें पता नहीं चलेगी कि उसमें एरर क्या है, और जब तक हम एरर को फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे, आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, हम उन्हें रिमूव नहीं कर पाएंगे, और जब तक हम रिमूव नहीं कर पाएंगे वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा। ठीक है, तो प्रोसेस क्या है डीबगिंग की, जब हम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं तो उसमें कुछ कुछ प्रकार की एरर्स आती हैं, वो एरर्स हम जो नीचे पड़ी हुई वो तीनों एरर्स होती हैं, उसको हटाने का जो हमारा प्रोसेस होता है एरर्स को, बग्स को हमारे प्रोग्राम में से, उसे ही क्या कहा जाता है, डीबगिंग। ठीक है, डीबगिंग। ठीक है, errors occurring in program can be categorized as. ठीक है, और जब हम डिबग करते हुए देखते हैं, जब हम किसी भी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके देखते हैं तो हमें ये तीन तरीके की एरर्स आती हैं, SYNTAX एरर, logical error और RUNTIME एरर। ठीक है, नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके की एरर्स हैं। अभी एक मैं शॉर्ट में डिस्क्रिप्शन बता देता हूं, फिर हम आगे इसको डिटेल में पढ़ने ही वाले हैं। तो SYNTAX एरर नाम से ही समझ में आ रहा है, SYNTAX यानी कि जब हम कोई प्रोग्राम लिखते हैं तो यदि हम उसके SYNTAX लिखने में कुछ भी गड़बड़ी करते हैं तो वो क्या कहलाता है, SYNTAX एरर। उससे होने वाली जो एरर जनरेट होती है उसे क्या कहते हैं, SYNTAX एरर। सपोज करो प्रिंट फंक्शन है, प्रिंट फंक्शन में हमने क्या किया, प्रिंट की स्पेलिंग गलत लिख दी, तो ये क्या हो गया, SYNTAX एरर। हमने ब्रैकेट ओपन किया, क्लोज करना भूल गए, यानी कि हमने क्या कर दिया, SYNTAX एरर। ठीक है, यानी कि उसके लिखने में यदि हम कुछ गड़बड़ी कर देते हैं, जो चीज़ जैसी लिखी जाती है वैसा ना लिख के हमने क्या किया, कुछ और तरीके से लिख दिया, ब्रैकेट खोला, ब्रैकेट नहीं खोला, कैपिटल में लिख दिया, स्मॉल में लिख दिया, ठीक है। तो जो रूल्स हैं उस रूल के हिसाब से यदि हमने नहीं लिखा उस कोड को, तो जो एरर जनरेट होती है वो क्या कहलाती है, SYNTAX एरर। ये होती है फर्स्ट टाइप की एरर। इसी तरह सेकंड टाइप की एरर होती है logical error. जब हम सब कुछ सही लिखते हैं, हमने SYNTAX वगैरह सब सही लिखा है, लेकिन हम LOGIC गड़बड़ लगा देते हैं। LOGIC गड़बड़ यानी कि जो हमारा आउटपुट आना चाहिए था प्रोग्राम का, वो प्रोग्राम का आउटपुट ना आते हुए कुछ और आउटपुट आ रहा है। मान लो हम प्रोग्राम बना रहे हैं कि इवन नंबर प्रिंट हो और आ रहा है कि ऑड नंबर प्रिंट हो रहा है, ठीक है, ऑड नंबर हमारे आ रहे हैं प्रिंट होके, तो ये कैसे है, हमारा कुछ LOGIC गड़बड़ हो गया, ग्रेटर देन लेस देन कुछ चेंजेस कर दिए, गलती लगा दिए, ठीक है, हमने LOGIC कुछ गलत लगा दिया, जो एक्चुअल फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला गलत लगा दिया, प्लस लिखना था वहाँ माइनस लिख दिया, तो हो क्या रहा है, प्रोग्राम सही तो चल रहा है लेकिन जो आउटपुट आना चाहिए वो नहीं आ पा रहा। तो इस तरीके की जो एरर्स कहलाती है वो होती है दूसरी टाइप की एरर, जिसे हम कहते हैं LOGIC एरर, यानी कि जो हम LOGIC लगा रहे हैं, जो दिमाग लगा रहे हैं वो हमने गलत लगा दिया है। तो हम उसको रीचेक करते हैं और फिर देखते हैं कि कहाँ गलती कर दी और उसको सुधारते हैं कि भाई यहाँ पे ग्रेटर देन लिख दिया अपन ने, यहाँ पे लेस देन आना चाहिए था, ठीक है, इसलिए आउटपुट हमारा गड़बड़ आ रहा है। और लास्ट, लास्ट भी समझ में आ ही रहा होगा, लिखा है RUNTIME ERRORS, ठीक है। अब हमारा SYNTAX भी सही है, LOGIC भी सब कुछ सही है, लेकिन कुछ ऐसे हमारे, अ, प्रोग्राम्स होते हैं जो क्या होते हैं, रन टाइम पे क्या होते हैं, एग्जीक्यूट होने पर क्या होते हैं, वो एरर को जनरेट करते हैं, ठीक है। यानी कि हम जब ये हमारा प्रोग्राम चलता रहता है, जब हम कोई भी प्रोग्राम चलाते रहते हैं तो एग्जीक्यूशन के समय उसमें कुछ इस तरीके की एरर आ जाती है कि वो क्या हो जाता है, टर्मिनेट हो जाता है प्रोग्राम, वो चलते चलते क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। जैसे अपन कई बार देखते हैं ना कि जब हम गेम खेलते रहते हैं या कोई सॉफ्टवेयर चलाते रहते हैं तो क्या होता है, चलते चलते क्या हो जाता है, वो क्रैश हो जाता है, वो क्या हो जाता है, ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, हमें पता नहीं चलता कि क्या हो जाता है, ठीक है। जैसे कई बार हम गेम खेलते रहते हैं तो क्या होता है, ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, पूरा गेम बाहर आ जाता है। क्या हो जाता है उसमें, मेमोरी भर जाती है कई बार, कई बार कुछ ऐसी चीज़ हो जाती है जो नहीं होना चाहिए, मतलब हमको कुछ, हम कई बार सपोज करो कि हम चार पांच बटन एक साथ दबा दें, ठीक है, कोई गेम खेलते हुए, तो उसमें इस तरीके की कोई कोडिंग ही नहीं रहती, तो वो क्या हो जाता है, उसके लिए एक्सेप्शन हो जाता है, तो वो पूरा गेम क्या हो जाता है, एग्जिट हो जाता है। तो ये सब क्या कहलाते हैं हमारे RUNTIME ERROR। जो प्रोग्राम रन होता रहता है, जो एग्जीक्यूशन मोड में रहता है प्रोग्राम, उसमें जो आते हैं हमारे एरर्स, उसे क्या कहते हैं, RUNTIME ERROR, ठीक है। तो ये हमारे जो हैं तीन तरीके के हमारे एरर्स होते हैं, ठीक है। थोड़ा इनको डिटेल में पढ़ लेते हैं कि ये किस तरीके से होते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं SYNTAX एरर, ठीक है। SYNTAX एरर क्या होता है, Python has its own rules that determines its syntax, ठीक है। Python जो लैंग्वेज है या कोई भी लैंग्वेज हो, उनके कुछ रूल्स रहते हैं कि ये पर्टिकुलर चीज ऐसे ही लिखी जानी चाहिए। The interpreter interprets the statement only if it is syntactically as per rule of the Python, correct, ठीक है।
इंटरप्रेटर उसको जब भी करेक्ट मानता है जब जैसी लिखी जानी चाहिए चीज़ें वो वैसी ही लिखी हो, ठीक है। सपोज करो कि हम प्रिंट लिख रहे हैं तो प्रिंट की स्पेलिंग एक सी लिखी हो, या प्रिंट के बाद दो ब्रैकेट लगाते हैं अपन, तो एक तरफ ब्रैकेट लगाया एक तरफ नहीं लगाया, तो वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। If any syntax error is present the interpreter show error messages. यदि कोई भी उसके SYNTAX में गड़बड़ होती है, यदि हम कुछ लिखना भूल जाते हैं या कुछ गलत लिख दिया, तो वो हमें क्या शो करता है, एक एरर मैसेज शो करता है, एंड स्टॉप्स एग्जीक्यूशन देयर, और वो उसको एग्जीक्यूट नहीं करता, ठीक है। एक एग्जांपल दिया हुआ है यहाँ पे, for example parenthesis must be in pair, ठीक है। हमेशा जब भी हम पैरेंथेसिस लगाते हैं तो वो कैसे लगाए जाते हैं, पेयर्स में, यानी कि जो ओपन हुआ है पैरेंथेसिस वो क्लोज भी होगा। और यदि हम ऐसा नहीं करते हैं कि इस तरीके से लिख दिया सेवन प्लस इलेवन ब्रैकेट ओपन तो किया लेकिन क्लोज नहीं किया, तो ये क्या दे देगा, एरर दे देगा, ठीक है। राइट पैरेंथेसिस एब्सेंस हो जाएगा तो वो एरर दे देगा। Such errors need to be remove before the execution of a program, और इसको जब तक हम रिमूव नहीं करेंगे जब तक वो एरर देता रहेगा और हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा और आउटपुट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये था हमारा SYNTAX एरर, जो मैंने एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दिया। इसमें होता क्या है कि जो SYNTAX होता है हम उसको ही लिखने में गड़बड़ कर देते हैं, तो वो क्या एरर जनरेट करता है, SYNTAX एरर। वो बोलता है कि जो चीज़ जैसी लिखी जानी चाहिए वैसी नहीं लिखी, इंटरप्रेटर को वो चीज़ समझ में नहीं आती, क्योंकि हर एक पर्टिकुलर वर्ड का अपना एक मीनिंग होता है जिसको इंटरप्रेटर समझता है और उसके हिसाब से वो उस चीज़ को एग्जीक्यूट करता है या उस चीज़ को वैल्यू करता है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा एरर है हमारा logical error, ठीक है। लॉजिकल में बताया मैंने कि जो LOGIC है वही क्या हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है। A logical error is a bug in a program that causes due to behave incorrectly, ठीक है, due to that program that causes it to behave incorrectly, ठीक है। ऐसा बग होता है जिस कारण जो प्रोग्राम है वो कैसा बिहेव करता है, इनकरेक्ट बिहेव करता है, ठीक है। जो हमें उससे आउटपुट चाहिए रहता है उसका कुछ और ही आउटपुट मिलता है। A logical error produces an undesired output but without abrupt termination of the execution of the program. इसमें प्रोग्राम चल जाता है, ठीक है, और चलते चलते बंद भी नहीं होता, ठीक है, चलता भी सही है, सब कुछ होता है, लेकिन जो डिजायर्ड आउटपुट रहता है वो हमें नहीं मिलता, ठीक है। सपोज करो कि हम ड्राइविंग लाइसेंस वाला प्रोग्राम बना रहे हैं कि 18 से कम वालों का लाइसेंस, 18 से ज़्यादा वालों का लाइसेंस बनना चाहिए, 18 से कम वालों का लाइसेंस नहीं बनना चाहिए। तो हम कंडीशन लगाएँगे कि यदि एज लेस देन 18 है तो लाइसेंस ना बने, और एज यदि ग्रेटर देन 18 है तो लाइसेंस बन जाए। और लेकिन यदि हम क्या करते हैं, इस जो हमारी कंडीशन है LOGIC लगा रहे हैं उसमें अपन लेस देन की जगह ग्रेटर देन लगा दें तो पूरा कंडीशन क्या हो जाएगा, रॉन्ग आउटपुट देगा। मतलब जिसकी एज कम होगी उसका लाइसेंस बन जाएगा और जिसकी एज ज़्यादा होगी उसका लाइसेंस नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि हमने जो LOGIC लगाना था, जो हमको, अ, कंपैरिजन ऑपरेटर लगाना था, वो हमने गलत लगा दिया। तो ऐसे एरर जो होते हैं, जिन जो LOGIC में गड़बड़ी के कारण जो रॉन्ग आउटपुट देते हैं, ऐसे एरर क्या कहलाते हैं, हमारे logical error कहलाते हैं, ठीक है।
Next, since the program interpreted interpret successfully even when the logical errors are present in it, it is sometimes difficult to identify these error. क्योंकि सब कुछ सही होता है, सिर्फ आउटपुट गलत आता है, तो हमें उसको गलती को ढूँढने में क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है। सीधी बात है कि जब हम SYNTAX एरर करते हैं तो वो पर्टिकुलर इंटरप्रेटर बता देता है कि भाई तुम्हारी इस लाइन में एरर है, यहाँ पे तुमने पी कैपिटल लिखा है, यहाँ तुमने ब्रैकेट नहीं बताया, वो इंटरप्रेटर उस लाइन में बता देता है कि इस लाइन में गलती है। लेकिन आपने LOGIC गलत लगाया है तो सब कुछ सही चलता है, किसी प्रकार की एरर नहीं आती है, लेकिन आउटपुट आपका गलत आता है। तो उसमें क्या होता है, हमें खुद से ढूंढना पड़ता है कि भाई हमने क्या गलती की होगी। हम सारे LOGIC चेक करते हैं लाइन बाय लाइन की भाई पहली लाइन वाले में ग्रेटर देन ये तो सही लगाया, दूसरी लाइन में लेस देन इक्वल टू लगाना था ये भी सही लगाया, यहाँ ये सही लगाया। तो हमको उसको खुद से पकड़ना पड़ता है, एक एक लाइन को एग्जीक्यूट करना देखना पड़ता है कि भाई हमारा आउटपुट क्यों गलत आ रहा है, ठीक है। हमें खुद से LOGIC पे एनालिसिस करना पड़ता है कि आउटपुट क्यों गलत आ रहा है और यहाँ पे क्या कंडीशन लगाना था, क्या LOGIC लगाना था जिसके कारण हमारा आउटपुट गलत आ रहा है। इंटरप्रेटर वहां कुछ नहीं बता पाता। Clear. The only evidence of to the existence of logical error is the wrong output. हमारे पास एक ही एविडेंस होता है कि logical error आई है, वो क्या है, आउटपुट हमारा रॉन्ग आया है। इसके अलावा हमारे पास कोई सबूत नहीं होता कि logical error है, ठीक है। सिर्फ हमें तभी पता चलेगा logical error है जब हमारा आउटपुट गलत आएगा। तो सीधी बात है कि हम सब कुछ सही कर रहे हैं लेकिन आउटपुट गलत आ रहा है, तो समझ जाओ कि LOGIC में कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, यानी कि कौन सा एरर है आपके प्रोग्राम में, logical error, ठीक है। इसमें देखो क्या दिया गया है, ये logical error है। For example if you wish to find the average of numbers 10 and 12, यदि हमें 10 और 12 के क्या निकालना है एवरेज, तो हमें मालूम है एवरेज कैसे निकालते हैं, first number plus number plus second number divided by 2, ठीक है। दो नंबर के निकालते हैं तो जितने नंबर रहते हैं उतने को प्लस करते हैं और उतने से ही हम क्या करते हैं उसको डिवाइड कर देते हैं। तो 10 और 12 का हमें क्या करना है, यदि एवरेज निकालना तो हम क्या करेंगे, 10 प्लस 12 डिवाइडेड बाय 2, ठीक है। It would run successfully and produce the result 16, ठीक है। ये बिल्कुल सही चल जाएगा और आउटपुट भी क्या जाएगा हमारा 16 आ जाएगा। लेकिन जो ये 16 आया है वो गलत है, ठीक है, क्योंकि जब हम 12 और 10 का एवरेज निकालते हैं तो 16 नहीं आता है। 22 को 2 से डिवाइड करोगे तो 11 समथिंग आना चाहिए, ठीक है। 22 को 2 से करोगे तो सही बात है 11 आना चाहिए आउटपुट, ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि हमने क्या किया, 10 और 12 को ब्रैकेट में नहीं लिखा था, ठीक है। हमें जब, हम जब लिख रहे थे कोड तो 10 प्लस 12 को हमने ब्रैकेट में नहीं लिखा, और क्योंकि 12 और ये स्लैश टू लिखा हुआ है इसका प्रेफरेंस ज़्यादा है, तो पहले क्या हुआ, ये, ये एग्जीक्यूट हुआ और जो हमारा आंसर आया ट्वेल्व डिवाइडेड बाई टू का यानी कि सिक्स, वो बाद में जाके टेन में जुड़ गया। इसलिए क्या हुआ कि ये टेन प्लस टेन प्लस जो हमारा ट्वेल्व, टेन प्लस सिक्स होके क्या आ गया आंसर सिक्सटीन। या कि क्या हुआ यहाँ पे जो प्रेसिडेंस था हमारे डिवाइड का प्रेसिडेंस ज़्यादा था, जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था, प्रेसिडेंस ऑपरेटर की वजह से क्या हुआ डिवाइड पहले एग्जीक्यूट हो गया। तो हमें क्या करना है, उसको ब्रैकेट में लिखना है। मैंने बताया था कि पैरेंथेसिस का सबसे ज़्यादा प्रेसिडेंस होता है, इसलिए हम यदि उसको ब्रैकेट में लिखेंगे तो पहले प्लस होगा और बाद में डिवाइड बाय टू होगा, और तब ये क्या देगा हमारे को सही आउटपुट देगा। तो LOGIC क्या गलत था हमारा, हमने ब्रैकेट लगाना भूल गए थे, ब्रैकेट, ठीक है। LOGIC क्यों गलत हो गया, क्योंकि उसने किया तो सब कुछ सही था, एग्जीक्यूट भी पूरा सही हो गया, लेकिन पहले जो LOGIC था, LOGIC क्या कहता है कि पहले क्या एग्जीक्यूट होना चाहिए, पहले डिवीजन, मतलब दोनों नंबर पहले प्लस होंगे और बाद में टोटल नंबर ऑफ नंबर से हम उसको डिवाइड करते हैं, ठीक है। इसलिए ये क्या हुआ यहाँ पे हमारा LOGIC गड़बड़ हो गया था, ठीक है ना। इसके बाद logical errors are also known as semantic error. इन्हें और किस नाम से जानते हैं हम, semantic errors, as they occurs when the meaning, when the meaning of the program is not correct, ठीक है। इनको सिमेंटिक इसलिए भी बोलते हैं क्योंकि सिमेंटिक मतलब होता है मीनिंग, और मीनिंग गड़बड़ है मतलब कि जो आउटपुट आना चाहिए, जो मीनिंग आनी चाहिए, जो मिल नहीं, वो नहीं मिल रही है, उसके अलावा कोई और मीनिंग उसकी निकल रही है। हम प्रोग्राम किसी और का बना रहे थे और आउटपुट हमारा कुछ और आ रहा है, तो पूरी मीनिंग ही चेंज हो गई, जज्बात बदल दिए, ठीक है, सब कुछ बदल दिया। तो इसे क्या कहते हैं, logical error, ठीक है। तो जब भी आपके वक्त बदल जाए, जज्बात बदल जाए, आउटपुट बदल जाए, तो समझ लो कि क्या हुआ, आपका LOGIC error हो गया है। तो देख लेना अपना LOGIC और उसको चेक करना, और उसके बाद अब आप उस LOGIC को ठीक कर लेंगे तो आपका आउटपुट सही आएगा, ठीक है। इसके बाद लास्ट हमारा आता है RUNTIME ERROR। नाम से ही समझ आ रहा है रन मतलब जब हम किसी चीज़ को रन कर रहे हैं, चला रहे हैं, और टाइम मतलब कि चलाते समय, और एरर तो चलाते समय जो एरर आता है उसे कहते हैं RUNTIME ERROR। अब चलाते समय कैसे एरर आ जाएगा सर? तो चलाते समय कब कब एरर आ सकता है, कुछ गलत वैल्यू दे सकते हैं, कुछ गलत इनपुट दे सकते हैं। जब अपन यूजर से इनपुट लेते हैं तो कुछ यूजर को बोल रहे हैं कि भाई यहाँ पे नंबर डालो, तो यूजर डाल दे रहा है अल्फ़ाबेट, तो उसको हमने क्या किया, हैंडल नहीं किया, तो वो क्या हो जाएगा, अबॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ और वैल्यू लेते हैं, कुछ वैल्यू और वैल्यू के लिए प्रोग्राम बना रहता है और कुछ और वैल्यू यदि यूजर दे देता है तो कई बार हमको क्या हो जाता है, RUNTIME ERROR मिल जाती है, ठीक है। जैसे मैंने अभी सिंपल सा प्रोग्राम बताया था कि हमने बोला कि अ, हमने सपोज करो गेम खेल रहा है, गेम कैसे अबॉर्ट हो जाता है चलते चलते, कि चार बटनों के लिए हमने कोड लिख दिया, लेकिन कोई पाँच छः बटन एक साथ दबा दे, ठीक है, चारों बटन दबा दे और अप डाउन वाली बटन भी एक साथ दबा दे, तो क्या होगा, वो प्रोग्राम क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। उसको पता ही नहीं चलेगा कि कौन सा कोड मुझे एग्जीक्यूट करना है, सारे कोड क्या हो जाएंगे, हैंग, ठीक है। कई बार हैंग हो जाते हैं ना मोबाइल, तो इसी कारण। और हैंग होने के बाद क्या होता है, प्रोग्राम ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, टर्मिनेट हो जाता है या वहीं पे फ्रीज हो जाता है, ठीक है। और इसी का एक और सिंपल सा एग्जांपल ये है कि RUNTIME ERROR पहले पढ़ लेते हैं। A runtime error causes abdominal abnormal termination of program while it is executing. क्या होता है RUNTIME ERROR में, प्रोग्राम हमारा चलते चलते क्या होता है, ऑटोमेटिकली टर्मिनेट हो जाता है, बंद हो जाता है। Runtime error is when the statement is correct syntactically but the interpreter can not execute it, ठीक है। सब कुछ हमने सही लिखा है, मतलब SYNTAX भी सही है उसका, LOGIC भी सही है उसका, लेकिन इंटरप्रेटर क्या करता है, उसको चलाते चलाते क्या होता है, एकदम से क्या होता है, उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता, देखो for example that we have a statement having division operation in a number, ठीक है। By mistake if the denominator enters is zero then it will give a runtime error like division by zero. अब हम सब कुछ सही लिख रहे थे, ठीक है, कि हम ए को ए दो नंबर ले रहे हैं, ए को एक नंबर को दूसरे नंबर से डिवाइड कर रहे हैं, लेकिन जब भी हमें मालूम है कि यदि हम यदि जो हमारा डिवीजन डिवाइड क्या बोलते हैं उसको डिनोमिनेटर रहता है, यदि उसको जीरो से यदि किसी नंबर को डिवाइड कर देते हैं तो वैल्यू क्या हो जाती है, इनफाइनाइट हो जाती है। तो ये जो एरर होता है कि हमें मालूम है कि किसी भी नंबर को जीरो से हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं क्योंकि आउटपुट क्या आता है हमारा, इनफाइनाइट। तो ऐसे केस में क्या कहलाता है, कौन सी एरर जनरेट हो जाती है, RUNTIME ERROR, ठीक है। सब कुछ सही लिखा है, LOGIC भी सही लिखा है, लेकिन यदि यूजर गलती से जो सेकंड नंबर है जिसे डिवाइड करने वाला नंबर है उसको यदि क्या दे देता है, जीरो दे देता है, तो वो क्या होगा, वो वैल्यू तो जीरो से डिवाइड हो ही नहीं सकता, तो वो क्या दे देता है, एरर दे देता है। कौन सी एरर देता है, RUNTIME ERROR, और उस एरर का क्या नाम दे देता है, डिवीजन बाय जीरो एरर, ठीक है। ऐसे बहुत से एरर होते हैं जो रन टाइम पे जनरेट होते हैं, जो ऐसे होते हैं कि एक्सेप्शनल टाइप के होते हैं और वो वैल्यू उसको मिल जाती है। मान लो कि हम कुछ ऐसा प्रोग्राम बना रहे थे, जैसा मैंने अभी बताया कि वो नंबर एक्सेप्ट करता है, नंबर की जगह हमने सिंबल डाल दिया वहाँ पे, नंबर की जगह हमने अल्फ़ाबेट डाल दिए, तो वो क्या होगा, वो अंदर जो प्रोग्राम है एग्जीक्यूट होगा तो वो क्या हो जाएगा, गलत वैल्यू के कारण वो सारा कोड क्या हो जाएगा, एग्जीक्यूट नहीं हो जाएगा और वहां पे क्या जनरेट हो जाएगी, एरर। और वो कब एरर जनरेट होगी, रन टाइम पे, ठीक है। वो वैल्यू रन टाइम पे जनरेट होगी और प्रोग्राम वहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा। क्लियर है? चलो एक बार RUNTIME ERROR और करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने जुपिटर नोटबुक ओपन कर दिया है, ठीक है। अपन यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे ए डिवाइडेड बाय बी में कि यदि हम रन टाइम पे यदि बी की वैल्यू दे देते हैं तो किस तरीके से वो टर्मिनेट होता है, ठीक है। आ, ये लॉन्च हो गया, टाइम ले रहा है थोड़ा, वेट अ मिनट, ओके, ठीक है। तो ये हो गया स्टार्ट हमारा जुपिटर नोटबुक, ठीक है। यहाँ पे मैं जाता हूँ न्यू और ले लेता हूँ न्यू Python थ्री फाइव, ठीक है। अब मैं कर रहा हूँ वेरिएबल्स ले लेता हूँ, मैं दो वेरिएबल्स लूँगा, ए और बी, और फिर c equal to A divided by लिखेंगे और सिंपली अपन उसको एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। ये दो खुल गए, एक को क्लोज कर देता हूँ। चलो पे अपन हार्ड कोड कर रहे हैं, अपन यूजर से नहीं ले रहे वैल्यू। ए इक्वल टू मैंने लिखा सेवन और बी इक्वल टू मैंने लिखा एक सेकेंड, सेवन नहीं लेते हैं अपन, सिक्स ले लेते हैं ताकि डिवाइड का आंसर अच्छा आ जाए, सिक्स, और बी इक्वल टू मैंने लिखा टू, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, c equal to A divided by two, एक divided by, sorry, A divided by B, यानी कि ए को मैं बी से डिवाइड कर रहा हूँ और प्रिंट कर रहा हूँ मैं क्या, सी को, ठीक है। रन करें, क्या आउटपुट आने वाला है, थ्री पॉइंट जीरो, ठीक है, या थ्री पॉइंट ओ। क्यों आया ये, क्योंकि हमने सिक्स को टू से डिवाइड किया और ये क्या गया थ्री पॉइंट ओ, ठीक है। ये तो हमने हार्ड कोड किया। सपोज करो कि ये सब करते रहेंगे तो यहाँ कोई भी वैल्यू दे दो, हमेशा आउटपुट आना ही आना है, ठीक है। कुछ भी दे सकते हैं अपन यहाँ पे, उसको रन करेंगे तो हमेशा कुछ ना कुछ आउटपुट आएगा ही आएगा। लेकिन यदि हम यहाँ पे गलती से क्या देते हैं, जीरो, ठीक है। अब यदि मैं इसको रन करूँ तो ये क्या दे देगा, एरर दे देगा। क्या बोलेगा कि जो आपका जो ये लास्ट में आपने जो ये है, ये रन टाइम पे एग्जीक्यूट करने के पहले तक कोई एरर नहीं आई, ये रन टाइम एरर है। क्या बोल रहा है ये, डिवीजन बाय जीरो एरर। जब ये एग्जीक्यूट हुआ और जैसे ही वो ए को बी से डिवाइड किया तो उसने क्या देखा, बी में कौन सी वैल्यू है, जीरो, और जैसे ही बी से जीरो को डिवाइड हुआ तो उसने क्या बोला, रन टाइम एरर दे दी और एग्जीक्यूट नहीं हुआ, यानी कि आउटपुट नहीं आया। यदि एग्जीक्यूट हो जाता, सब कुछ सही होता तो आउटपुट आ जाता। क्या बोला इसने कि ये क्या है, डिवीजन बाय जीरो एरर है, कि आप जो नंबर दे रहे हैं वो क्या हो रहा है, डिवीजन बाय जीरो, जीरो से डिवाइड हो रहा है, यानी कि उसकी वैल्यू कितनी हो रही है, इनफाइनाइट। और कोई चीज़ इनफाइनाइट हो रही है तो हम उसका आउटपुट नहीं दे सकते, वो चलता ही रहेगा, चलती रहेगा, क्या आउटपुट दोगे उसका, ठीक है। तो डिवीजन बाय जीरो क्या होता है, इनफाइनाइट होता है, इसलिए ये क्या जनरेट कर रहा है आपके लिए, एरर। और ये ऐसी एरर जो रन टाइम पे जनरेट होती है उसे हम क्या कहते हैं, रन टाइम एरर, ठीक है। होप समझ में आ गया होगा तीनों तरह की एरर। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good bye and take care. और हाँ, यदि कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं वहां पे आपका रिप्लाई दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good bye and take care.